सब्सक्राइब टू गीकी कंजूमर एंड क्लिक उन दिस बेल आइकन तो रिसीव लेटेस्ट अपडेट्स हेलो दोस्तो मेरा ना मैं शेखर और आप देख रहें गीकी कंजूमर और मैं आपके लिए टेक लेटेड न्यूज और अपडेट्स लाता रहता हूँ पहली नूज में असूस ने उनका Zenfone AR इंडिया में लांच कर दिया है और बताया जा रहा है कि ये वर्ल्ड में पहला फोन है जो गूगल देड्रीम और टैंगो सपोर्ट करता है इसके स्पेक्स की बात की जाए तो 5.7 इंच का QHD सूप दिस्प्ले इस पोर परता है 8MP front-facing camera with f2.0 aperture and dual LED flash बैटरी 3300 mAh की मिल जाती है ये फोन exclusively flip card पे अविलेबल है 50,000 रोपीज में साथी launch offers भी अविलेबल है जिसके link मेंने description में दे दी है अगली news में Amazon ने local finds करके एक नए section launch किया है फिलाल ये सभी users के लिए roll out नहीं हुआ है लेकिन बहुत जल्दी सभी users को इसका notification मिल जाएगा इस नए section में आप अपने area में कोई भी goods बेच या खरीच सकते हैं just like OLX अगर आपको कोई पुरान या नई चीज बेचनी है तो आप इस section में post कर सकते हैं then जो भी बाइर interested रहेगा वो आपको contact करेगा जैसी के आप screen पर देख सकते हैं ये सभी categories फिलाल इस section में available है अगली news में Nokia 6 की release date confirm हो गई है और August 23 को first sale start होने वाला है Amazon India पे और इसके registration आज से open हो गए है और phone के specs की बात की जाए तो 5.5 इंच का full HD display with 2.5D gorilla glass protection 1.4 GHz octa-core snapdragon 430 processor 3 GB RAM 32 GB internal storage जिसे आप expand कर सकते हैं अब टो 128 GB तक 16 MP rear camera और 8 MP front facing camera साथी battery 3000 mAh की है और security के लिए fingerprint sensor भी दिया गया है और साथ ही कुछ launch offers भी available है जिसके link मैंने description में दे दी है अगली news में Xiaomi का latest smartphone Redmi 5 के images, specs और price leak हो गए है और बताया जा रहे है कि शायद ये 3 variants में available हो सकता है 3 GB RAM with 16 GB storage, 3 GB RAM with 32 GB storage और 4 GB RAM with 64 GB storage और इनकी price around 8,000 से 11,000 रुपीज के आसपास रहेगी detail specs की बात की जाए तो 5 inch full HD display, snapdragon 625 and 630 processor 16 megapixel rear camera, 5 megapixel front facing camera और battery 3680 mAh की मिल सकती है और ये MIUI 9 जो की Android 7 based है इसके साथ आ सकता है तो friends आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो like कीजे, share कीजे और subscribe करना मत भूलिए आगे इसे किसी वीडियो में दुबारा मिलेंगे दोस्तों तब तक के लिए मैं आपसे विदा लेता हूँ